नमस्कार, मैं हूँ पीयूष, आप देख रहे हैं the views media. हमारे साथ है मनीष सर। तो आज में हम एक चर्चा करने वाले हैं अरविंद केजरीवाल और उनकी बाकी पार्टियों के जेल जाने के बारे में, जिस तरह से उनके सारे मंत्री एक एक करके जेल जा रहे हैं। आखिर मनीष सिसोदिया और सत्येंद्र जैन के जेल जाने से अरविंद केजरीवाल को कोई परेशानी नहीं हुई, तो फिर संजय सिंह के जेल जाने से अरविंद केजरीवाल को उतनी परेशानी क्यों हो रही है? आइए जानते हैं मनीष जी से।
देखिए पीयूष, आपने बिल्कुल सही कहा, सत्येंद्र जैन और मनीष सिसोदिया दोनों केजरीवाल की सरकार में मंत्री थे, लेकिन संजय सिंह केजरीवाल की सरकार में मंत्री नहीं थे। इसके बावजूद संजय सिंह के जेल जाने से उनको परेशानी हो रही है, ये साफ दिख रहा है। ये ऐसे दिख रहा है कि जब तक मनीष सिसोदिया जेल गए, केजरीवाल कूद रहे थे, कुछ नहीं मिला, सिसोदिया के पास से कुछ नहीं मिला, सिसोदिया के बिला वजह फंसाया जा रहा है, सिसोदिया जेल का फाटक टूटेगा, सिसोदिया वापस आएगा। वैसे ही सत्येंद्र जैन के लिए कहा गया कि सत्येंद्र जैन और जो है जेल से वापस आएंगे और इनके खिलाफ कुछ भी नहीं मिला। इनफैक्ट ये भी कहा गया कि सत्येंद्र जैन को फंसाया जा रहा है, सत्येंद्र जैन के लिए सीबीआई ने कह दिया कि कुछ भी नहीं मिला, संजय सिंह के लिए से पहले सिसोदिया के लिए भी यही बात कही गई। लेकिन एकाएक देख रहे हैं कि अरविंद केजरीवाल ने चुप्पी साध ली है, अरविंद केजरीवाल चुप हो गए हैं। दरअसल अब ये चीज़ें सामने आ गई है कि मनीष सिसोदिया को भी बहुत पैसे का लाभ नहीं मिला। सुप्रीम कोर्ट में भी ईडी ने कहा कि पैसा डायरेक्ट मनीष सिसोदिया को नहीं गया है। अब एक नई बात सुप्रीम कोर्ट में सामने आ गई है कि ये पैसा जो पूरा है, ये पैसा आम आदमी पार्टी को गया है। संजय सिंह सरकार में मंत्री नहीं है, लेकिन आम आदमी पार्टी के लिए वो पैसा इकट्ठा कर रहे थे। ये भी साबित हुआ कि दिनेश अरोड़ा ने सबसे पहले संजय, संजय सिंह को दो करोड़ रुपए भिजवाए सर्वेश मिश्रा के माध्यम से और एक उनका जो, अ, सहयोगी है गुप्ता, उसके माध्यम से। तो ये पूरा सामने दिख रहा है कि अब जो सरकमस्टांशियल एविडेंस है, जो सबूत दिख रहा है, उस सबूत से ये साफ लग रहा है कि पैसा जो शराब माफियागिरी का जो था, दिल्ली में जो शराब घोटाला हुआ है, उसमें पैसा आम आदमी पार्टी के अकाउंट में आया है, पार्टी के फंड के लिए, ताकि पार्टी पंजाब में चुनाव लड़ सके और पार्टी का फंड मजबूत हो सके। तो ये चीज़ें साफ हो रही है और इसीलिए ऐसा लग रहा है जैसे दिनेश अरोड़ा सरकारी गवाह बन गया, वैसे ही मनीष सिसोदिया इस मामले में सरकारी गवाह बन सकते हैं। तो केजरीवाल की परेशानी इस बात को लेकर के कि दिल्ली सरकार में जब केजरीवाल मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने अपने पास कोई मंत्रालय नहीं रखा है, सभी मंत्रालय मैक्सिमम मनीष सिसोदिया के पास था। तो केजरीवाल को लगता था कि यदि फंसेंगे भी तो मनीष सिसोदिया फंसेंगे, फंसेंगे भी तो दूसरा मंत्री फंसेगा।
केजरीवाल को इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि इस मामले में संजय सिंह के ऊपर शिकंजा कस जाएगा, इसीलिए केजरीवाल कहा करते थे कि ईडी के, के भय से दूसरे के, के पैंट गीले हो जाते हैं, लेकिन संजय सिंह जो है इतना पावरफुल है कि संजय सिंह के खौफ से ईडी जैसी संस्था के, सीबीआई जैसी संस्था के पैंट गीले हो जाते हैं। ये बात जो है केजरीवाल कहते थे। ये बहुत अजीब सा लगा कि केजरीवाल आईआरएस ऑफिसर हैं, इंडियन रेवेन्यू सर्विस के, आईआईटीएन हैं, ऐसा पढ़ा लिखा व्यक्ति ऐसी ऐसी बातें कर रहा है। तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं केजरीवाल संजय सिंह की चापलूसी कर रहे थे। अब इनको इस बात का अंदाजा नहीं था कि संजय सिंह तक मामला आएगा, क्योंकि कोई साक्ष्य सबूत संजय सिंह के लिए थे नहीं। लेकिन कुछ व्हाट्सएप रिकॉर्ड जो हैं वो सामने आए हैं कि दिनेश अरोड़ा जो इस मामले में एक्यूज्ड है, जिसे सरकारी गवाह बना लिया गया है, वो दिनेश अरोड़ा ने कुछ व्हाट्सएप से कहा है कि माल मिल गया, उधर से ओके हो रहा है, तो ये माल क्या है? ये तमाम सरकमस्टांशियल एविडेंस जो हैं वो संजय सिंह को घेरे में ले लिया कि आखिर संजय सिंह का जो चेला चपाटा है, जो एक गुप्ता है, सर्वेश मिश्रा है, उसमें वो वो दिनेश अरोड़ा के लिए काम कर रहा है, दिनेश अरोड़ा की कंपनी में काम कर रहा है, शेयर होल्डर है। ये चीज़ें जांच एजेंसी बता रही है। इससे साफ लग रहा है कि इसमें पूरी भूमिका मूल रूप से संजय सिंह की है। संजय सिंह अब इस मामले में भी केजरीवाल फंसते नजर नहीं आ रहे हैं कि आखिर संजय सिंह क्यों पैसा उठा रहे हैं। संजय सिंह आम आदमी पार्टी के लिए पैसा उठा रहे हैं। और अब सीबीआई ने सुप्रीम कोर्ट में यह कह दिया है, ईडी ने सुप्रीम कोर्ट में कह दिया कि हम अब आम आदमी पार्टी की भूमिका की जांच कर रहे हैं, आम आदमी पार्टी को हम इसमें लपेटे में लेंगे। सुप्रीम कोर्ट में यह भी कह दिया गया कि अब चार्जशीट यदि दाखिल होगी तो हम आम आदमी पार्टी पे करेंगे। तो तय सी बात है, यदि आम आदमी पार्टी पर शिकंजा कसेगा, आम आदमी पार्टी के संयोजक हैं अरविंद केजरीवाल, तो अरविंद केजरीवाल फंसेंगे। और जब सब फंसेंगे, इस मामले में देखा जा रहा है कि लंबे समय तक मनीष सिसोदिया के साथ केजरीवाल खड़े नहीं हुए, तो कहीं ना कहीं ये परेशानी तो बढ़ेगी, ये चीज़ें तो होंगी कि अब यदि सिसोदिया जब फंसे तो केजरीवाल उनके साथ नहीं आए, तो क्या संजय सिंह के साथ भी नहीं आएंगे। संजय सिंह कुछ लंपट चरित्र के व्यक्ति हैं, वो इसलिए भी कि राज्यसभा में संजय सिंह को राज्यसभा से सस्पेंड कर दिया गया। ना आमतौर पर सस्पेंड किया जाता एक सत्र के लिए, संजय सिंह को अनिश्चित काल तक के लिए सस्पेंड कर दिया गया है। इससे दिखता है कि संजय सिंह का स्वभाव क्या है। और कहते हैं ना कि आप जब कुछ ऐसे लोग पालते हैं, बदमाश टाइप के लोग, तो आपके लिए परेशानी हो जाते हैं। संजय सिंह यदि संसद के अंदर सभा के सभापति को के साथ अभद्र व्यवहार करते हैं, उदंडता करते हैं पार्लियामेंट के अंदर, तो वो संजय सिंह केजरीवाल को भी नहीं छोड़ेंगे। तो केजरीवाल को ये साफ लग गया है कि अब उनके ऊपर परेशानी बढ़ने लगी है, उनका अब उनकी बारी है, और ये साफ लग गया। इसीलिए बिल्कुल आपका सवाल बहुत वाजिब था कि संजय सिंह के परेशान गिरफ्तारी से पहले केजरीवाल परेशान नहीं थे, अब संजय सिंह की गिरफ्तारी से आखिर केजरीवाल की सांसें क्यों रुक रही है।
तो क्या लगता है आपको कि ये केजरीवाल जेल जाएंगे?
बिल्कुल, अब तो साफ दिख रहा है। देखिए, आम आदमी पार्टी के संयोजक हैं वो, आम आदमी पार्टी के यदि शिकंजे में आएगा, जैसा कि जांच एजेंसी कह चुकी है सुप्रीम कोर्ट में कि हम अब आम आदमी पार्टी के ऊपर कार्रवाई करेंगे, आम आदमी पार्टी के खिलाफ हमें सबूत मिले हैं। सीबीआई ईडी ने सुप्रीम कोर्ट लोअर कोर्ट में यह भी कह दिया कि मेरी फाइल बोलेगी, मैं कुछ नहीं बोलूंगा। इसका मतलब है कि ईडी के पास पूरा पुख्ता सबूत है और ये सबूत इतने स्ट्रांग हैं कि आम आदमी पार्टी शिकंजा में कसेगा। इसका मतलब है उसका संयोजक जेल जाएगा, आम आदमी पार्टी की मान्यता रद्द हो जाएगी। जब भी किसी पार्टी के ऊपर इस तरह के मामले साबित होते हैं तो पार्टी की मान्यता रद्द हो जाती है और ये भी पता चलेगा कि अतीत में इस पार्टी के लिए कहां से पैसे आए। तो ये कौन कर रहा था खेल? अरविंद केजरीवाल। तो तय सी बात है कि आने वाला समय अब अरविंद केजरीवाल का है और हर कोई इंतजार ये कर रहा है कि आम आदमी पार्टी में सब कुछ अरविंद केजरीवाल हैं। दिल्ली सरकार में सर्वे सर्वा अरविंद केजरीवाल हैं। अरविंद केजरीवाल ने कोई मंत्रालय अपने पास नहीं रखा, बड़ी चालाकी से सबको फंसा दिया, लेकिन जब आम आदमी पार्टी फंसेगी तो केजरीवाल को कोई नहीं बचा पाएगा। बिल्कुल केजरीवाल जेल जाएंगे। इंतजार कीजिए कि उनकी दीपावली जेल में बीतती है या नया साल।
तो लगता है कि आने वाले टाइम में अगर आप हटती है तो बीजेपी अगर मान लीजिए दिल्ली में आती है तो वो कुछ कर सकती है दिल्ली के लिए।
बिल्कुल, अब देखिए सरकार हो तो फिर चुनाव के बाद पता चलेगा, लेकिन अभी परेशानी निश्चित रूप से पब्लिक के अंदर जो एक, एक, एक मैसेज जाएगा कि जो पार्टी सत्ता में चुनाव लड़ करके आई ईमानदारी के नाम पर भ्रष्टाचार के खिलाफ, वो भ्रष्टाचार में डूबी हुई है। तो निश्चित रूप से आम आदमी पब्लिक की धारणा तो बदलेगी ही कि हमने एक ऐसी पार्टी को चुना, ऐसी पार्टी पर भरोसा किया जिसने हमें ठगा है।
धन्यवाद, आप देख रहे थे व्यूज़ मीडिया। यदि आपको वीडियो पर अच्छा लगा तो चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।